नमस्कार, आप सभी का AGAINSTcorruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत राज्य सूचना आयोग के आदेश के बावजूद यदि लोक सूचना पदाधिकारी सही सूचना उपलब्ध नहीं कराता है तो हम लोग किस प्रकार पुनः धारा 18 1 के तहत आयोग में ही मुख्य राज्य सूचना आयुक्त के समक्ष शिकायतवाद दायर करेंगे, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जो पहली बार इस चैनल से जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा एक दूसरे को शेयर करें, जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी अवश्य मिल सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए मैं आप लोगों को राज्य सूचना आयुक्त, राज्य मुख्य सूचना आयुक्त का एक आदेश आपको दिखा रहा हूँ जो 5/5/2022 का है। इसमें मैंने द्वितीय अपील के समक्ष सुनवाई किया और इसमें जो है गलत एफआईआर की कॉपी दे दी गई थी लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा। जो एफआईआर की कॉपी मांगी गई थी वो न उपलब्ध कराकर उन पे जो एफआईआर किया गया था उसकी कॉपी दे दी गई थी, जिस पर आपत्ति लगाया गया था। आप लोग देख लें, मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ। अपीलार्थी ने 21/4/2022 की तिथि से इस संबंध में एक आपत्ति दिया है। अभिलेख में दिनांक 22/3/21 का एक प्रति भी उपलब्ध है। दिनांक 22/3/21 के आवेदक के एक प्रति और अपीलार्थी द्वारा दिए गए आपत्ति पत्र की प्रति प्रतिवादी लोक सूचना पदाधिकारी पुलिस अधीक्षक कार्यालय मधेपुरा को इस आदेश के साथ प्रेषित की जाए। इसके आलोक में यदि कहीं कोई और देय सूचना देने से रस रह गई हो तो वह एक माह के अंदर अपीलार्थी को प्रदान कर दी जाए, अन्यथा अपीलार्थी इस संबंध में शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। इसके साथ अपीलवाद समाप्त किया जाता है। इस तरह एक माह बीत गया, लेकिन अब तक सही सूचना उपलब्ध नहीं कराया गया है लोक सूचना पदाधिकारी के द्वारा। इसलिए इसे पुनः राज्य मुख्य सूचना आयुक्त के समक्ष धारा 18(1 के तहत शिकायतवाद दायर किस प्रकार करेंगे, आप लोग भी देख लें। सत्यमेव जयते। सेवा में राज्य मुख्य सूचना आयुक्त बिहार पटना 15 विषय राज्य सूचना आयोग के वाद संख्या इतना के आदेश के बावजूद सूचना के अधिकार अधिनियम का अनुपालन न होने पर धारा 18(1 के तहत शिकायतवाद दायर करने के संबंध में अपीलार्थी अपना नाम पूरा पता देंगे। बनाम में जो भी है लोक सूचना पदाधिकारी उसका नाम पता देंगे और प्रथम अपीली पदाधिकारी का नाम और पता दे देंगे। पिन कोड सहित महाशय, मैंने प्रपत्र को दिनांक इतना को को दिनांक इतना की घटना के संबंध में आलमनगर थाना में मेरे पुत्र प्रवीण कुमार शर्मा द्वारा दिए आवेदन के एफआईआर की प्रमाणित छाया प्रति उपलब्ध कराने की मांग किया था, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा ससमय वांछित सूचना न उपलब्ध कराकर धनेश्वर शर्मा द्वारा दिए गए आवेदन पर की गई एफआईआर की छाया प्रति प्रदान की गई, जबकि घटना मेरे पुत्र प्रवीण कुमार शर्मा के साथ हत्या करने की नीयत से लूटपाट कर गंभीर रूप से जख्मी कर बेहोश कर दिया गया था। इसकी शिकायत बिहार पुलिस डॉट इन पर टोकन नंबर इतना से भी की गई थी। तत्कालीन ओपी रतवारा प्रभारी रामनिवास चौधरी, आलमनगर थानाध्यक्ष उदय कुमार एवं लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस उपाध्यक्ष मुख्यालय मधेपुरा द्वारा जानबूझकर वांछित सूचना न उपलब्ध कराकर धनेश्वर शर्मा द्वारा मेरे पुत्र प्रवीण कुमार शर्मा एवं मेरे परिवार के सदस्यों पर ही झूठा कांड संख्या इतना धारा इतना के तहत दर्ज करवा कर मेरे पूरे परिवार को प्रताड़ित कर परेशान किया गया। आयोग के आदेश के बावजूद मेरे द्वारा दर्ज आपत्ति पर भी एक माह के अंदर कोई सूचना नहीं उपलब्ध कराया गया है। अतः दोषी पर सूचना के अधिकार अधिनियम की धारा बीस एक के तहत आर्थिक दंड लगाते हुए आयोग के आदेश की अवहेलना करने के कारण वो जनता को परेशान करने के कारण धारा बीस दो के तहत अनुशासनिक कार्रवाई के लिए विभाग को सिफारिश भी किया जाए एवं धारा उन्नीस आठ बी के तहत हुई आर्थिक दंड, आर्थिक हर्जाने भी दिलाया जाए। अपना हस्ताक्षर पूरा कर देंगे, पूरा पता, मोबाइल नंबर भी दे सकते हैं, डेट दे देंगे। अनुलग्नक में जो प्रपत्र को है, आयोग का आदेश है और जो भी झूठा उपलब्ध कराया गया सूचना होगा उसे लगाकर आप लोग इसे पुनः dhara 18 1 के तहत शिकायत बाद अवश्य दायर कर सकते हैं। आप लोग भी इसका लाभ लें तथा एक दूसरे को जानकारी अवश्य दें।